नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपनी चैनल fantasyduniya में। गाइस वीडियो में डिस्कस करेंगे बड़ौदा टी ट्वेंटी का मैच जो खेला जाएगा W A R versus G L A के बीच। गाइस इस मैच में ना ऑलमोस्ट नौ प्लेयर सबका सेम होने वाला है, सिर्फ एक एक्स्ट्रा दो प्लेयर जहाँ पे captain vice captain I think इस मैच में सबसे बड़ा पंत होने वाला है ऑलमोस्ट। तो मेक श्योर करो आप वीडियो अंदर देखो, बहुत शॉर्ट रिव्यूज और analysis होगा जहाँ पे ना नौ से दस प्लेयर तो ऑलमोस्ट सेम है, एक प्लेयर एक्स्ट्रा है, प्लस कैप्टन वाइस कैप्टन क्या करना पड़ेगा वहीं पे हम लोग चेंजेस करेंगे। आफ्टर टॉस कर सकते हो आप लोग। Captain vice captain choices last में मैं बताऊंगा, वीडियो होगा इन डेप्थ बट होगा बहुत इन शॉर्ट, तो मेक श्योर करो आप वीडियो अंत तक देखो, पसंद आए तो लाइक कर देना। कॉमनवेल्थ टी ट्वेंटीज के videos चल रहे हैं गाइस, पब्लिश हो चुका है दोनों वीडियो। कल गाइस एक और न्यू टीम इंट्रोड्यूस होगा, उसका भी वीडियो आपको मिलेगा इसी चैनल में। बेसिकली डोमेस्टिक मैचेस के videos मिलेंगे और बड़े बीबीएल जैसे मैचेस जिसका मैं वीडियो नहीं दे सकता उसका फाइनल अपडेट दे देता हूँ। और गाइस शायद आयरलैंड वाला मैच का भी हम लोग ने कवर किया था एज पर एक्सचेंज ट्वेंटी टू। तो गाइस बहुत सारे मैचेस होंगे, कवरेज मिलेंगे मिलेंगे गाइस videos, तो सब्सक्राइब कर देना अगर नहीं हो तो, नोटिफिकेशन बेल दबा लो। एंड फॉर फाइनल टीम वगैरह बीबीएल जैसे बड़े मैचेस का आप टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो वीडियो के डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से, या फिर कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ लिंक से, या फिर गाइस आप सर्च भी कर सकते हो at the rate team F D F, जैसे मर्जी वैसे ज्वाइन हो सकते हो। बट ज्वाइन हो जाना for future updates and connect हो जाना चैनल के साथ, क्योंकि बहुत ही जल्द ई सी एस जैसे बड़े मैचेस, बड़े सीरीज, एक्चुअली बड़े मैचेस नहीं बड़े सीरीज भी इंट्रोड्यूस होंगे, तो उसके भी कवरेज आएंगे। तो Baroda T twenty W R versus G L A, obvious सा बात है गाइस, जी एल ए बहुत बेटर है, इन्होंने last time head to head में हराया भी था। एक पंत प्लेयर था जिनका सिलेक्शन बहुत लेस है, उन्होंने बहुत अच्छा खेला था, कौन है आऊँगा उस पॉइंट में। फिलहाल अब वेन्यू कहाँ पे होगा, ओलंपिक क्रिकेट ग्राउंड वडोदरा पे होगा मैच। सभी मैचेस सेम ग्राउंड, डेढ़ सौ है एवरेज स्कोर, एक सौ से डेढ़ सौ से एक सौ चालीस। देखो ग्राउंड ना मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा खराब नहीं हुआ है अब तक, न्यूट्रल है, बट हाँ थोड़ा सा बॉलर्स को फ्रेंडली होने लगा है, क्योंकि देखो कि लास्ट एक आधा मैच में ना वो जो एक सौ अस्सी टच हो रहा था ना वो फिलहाल मुश्किल लग रहा है मेरे हिसाब से, और चेजिंग पॉसिबल हो रहा है। चेजिंग तब पॉसिबल होता है मेरे हिसाब से आइदर बैट बहुत ज़्यादा बैट जो पिच है वो बहुत ज़्यादा बैटिंग फ्रेंडली हो, अदरवाइज मेरे हिसाब से जो मैं मानता हूँ कि हमेशा एक स्लो लो ट्रैक में हमेशा चेजिंग करना प्रेफरेबल होगा, क्योंकि यहाँ पर टारगेट कितना बनाना सेफ होगा ये किसी का अंदाज़ा में होता नहीं है। तो एक्स्ट्रा अटैकिंग की कोशिश में शायद अपने विकेट ज़्यादा लॉस करते हैं और गाइस चेस ईजी हो जाता है, क्योंकि अगर एक सौ तीस, एक सौ बीस के आसपास रन बना तो ऑब्वियसली चेज ईजी होगा। For future update for this match final update आप टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। मैं आता हूँ analysis में, ग्लास से किसको लेना पड़ेगा, पस्सी स्पेशली बैट फर्स्ट करेगा तो गाइस मे बी वीसी कर बनाने से बनाओ, जीएल में रिस्क लेना है तो लो, बैट सेकंड में मत लेना। शुभम ज़्यादा बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट है, ऊपर से आपको वीक ही मतलब स्टैम्पिंग वगैरह के पॉइंट्स देंगे। किनित पटेल बैट फर्स्ट ज़्यादा बेटर है। देखो किनित पटेल के साथ ना आप हल्का सा रिस्क ले सकते हो, बैट फर्स्ट किया तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, बट बैट सेकंड किया उस कंडीशन में अगर आपको एक्स्ट्रा बॉलर लेना है इस टीम से। श्लोक आपकी टीम में तो एकदम आंख बंद करो और ले लो वाले पिक। बदित करने लास्ट मैच में बहुत बढ़िया किया, bat first differential player as a player choose कर सकते हो। मैं रिपीट करूँ, bat first differential player choose करना तंडेल लास्ट कभी कभार ये ना विकेट लेके जाते हैं, कभी बॉलिंग करते हैं, कभी बैटिंग, ट्रैक करना मुश्किल है, आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। राइट आर्म ऑफ स्पिनर है, ये चीज़ ध्यान देना इनके ऊपर। घिवारिया डिफ़ॉल्ट है गाइस, लेना पड़ेगा और बहुत ही सेफ कैप वीसी ऑप्शन भी है। राम भरवत दो दो विकेट है, बहुत बड़ा डिफरेंशियल होंगे इस मैच में राम भरवत अगर आपको लेना है, क्योंकि थोड़े से स्ट्रॉन्ग टीम से बिलोंग कर रहे हैं। एक और बात गाइस, श्लोक देसाई मैंने देखा जब जब चेजिंग हुआ है तब तब ऊपर खेले और गाइस जब जब बैटिंग फर्स्ट हुआ है तो थोड़े से नीचे, और घिवारिया खुद को बैटिंग फर्स्ट में प्रमोट करते हैं, थोड़े अटैकिंग नेचर के प्लेयर है। तो इसका मतलब क्या है ना, क्लियर कट है कि बैट फर्स्ट हुआ तो घिवारिया खराब पिक नहीं होगा एज कैप्टन, जो सेफेस्ट भी है। और श्लोक अगर बैट सेकंड हुआ तो बढ़िया सा डिफेंशियल होंगे एज अ कैप्टन, ठीक है। अब भरवात डिफेंशियल पिक होंगे इस मैच में। वी हलाई इस मैच में सबसे बड़े डिफेंशियल है क्योंकि डेथ में ये बॉलिंग कराएंगे और चार विकेट निकाले थे guys last head to head में, बढ़िया सा डिफेंशियल है। हर्ष प्रजापति देखो एक आधा ओवर डालते हैं तो शायद मैं ना लूँ, एक से ज़्यादा विकेट लेंगे नहीं तो बहुत ज़्यादा इंपैक्ट भी नहीं करेगा, अगर विकेट नहीं मिला तो ज़्यादा इंपैक्ट करेगा। ओपनिंग वी हलाई, घिवारिया भरवत, डेथ में भरवत और गाइस घिवारिया लास्ट मैच में कराया था। वी हलाई ने लास्ट मैच में दो ओवर में बीस का पिटाई हुआ था, बट हेड टू हेड में ना इनका चार विकेट थे, तो यहाँ पे इनको आप बैक कर सकते हो। इस मैच में सबसे बड़ा पंत होंगे, स्पेशली बॉल फर्स्ट, मैं रिपीटेडली बता रहा हूँ क्योंकि तब हम लोग शायद किनित पटेल के साथ बॉल्स चेसिंग के टाइम पे रिस्क ले या फिर एक आधा मिडल ऑर्डर के बैट्समैन को ड्रॉप करने का रिस्क ले। डब्ल्यू ए आर से अगर देखोगे लास्ट मैच में बहुत कम रन पे ओपोनेंट को ऑल आउट कर दिया था, तो इन्होंने ईजी चेस किया था। इनसे एक प्लेयर है जो ना क्या करते हैं किसी को नहीं मालूम, मतलब ये तूफान है गाइस प्रदीप यादव, तो डिफरेंशियल पिक होंगे आपके लिए प्रदीप यादव, मस्ट ट्राई है इस मैच में। अमित भंडारी जो गाइस ठीक ठाक है, अगर किनीत को ड्रॉप कर रहे हो तो अमित को ले सकते हो। अमित मंगोकिया अब कभी रन बनाते हैं कभी नहीं बनाते, बट बॉलिंग बहुत ज़्यादा करते नहीं है, ध्यान देना, राइट आर्म ऑफ स्पिनर है और ओपोनेंट के पास अगर देखोगे ना ध्यान से टॉप ऑर्डर्स में ज़्यादातर राइट हैंडेड बैट्समैन है, तो मुझे नहीं लगता अमित मंगोकिया हो सकता है इस मैच में दस विकेट निकाले, बट लॉजिकली देखोगे तो थोड़े से कम तंग कर सकते हैं इस मैच में। इवन प्रदीप यादव भी। पर्थ गिलानी हो गया गाइस, ज़्यादा तंग कर सकते हैं, ज़्यादातर राइट हैंडेड बैट्समैन ओपोनेंट के पास ज़्यादा क्वालिटी मुझे लग रही है और बैटिंग से भी दस बारह रन। मानव मेहता बॉल फर्स्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि ना डेथ करा सकते हैं गाइस, ऐसा नहीं कि कराएंगे बट हाँ करा सकते हैं गाइस। प्रियांक पतिदार कुछ ना कुछ रन बनाते हैं तो इनको लेके चलो आप, सेफेस्ट पिक है इस टीम से जो हर मैच में रन है इनका। सोलंकी बॉल फर्स्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कंपेयर टू बॉल सेकंड, और पी अग्रवाल इस मैच में पंत होंगे, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, ओपोनेंट के पास ज़्यादातर राइट हैंडेड बैट्समैन है। रिसेंट मैचेस में इन्होंने अच्छा खेला है और एक क्वालिटी बॉलर है जिनका फॉर्म अच्छा नहीं था शुरू के मैचेस में, बट अभी अच्छा खेले। कुछ प्लेयर्स हैं यहाँ पे इग्नोर कर दो। Opening bowling P Yadav, Solanki Mehta, Solanki Mehta Gilani आपको डेथ भी करते हुए दिखेगा इस मैच में। आपको पी यादव की जगह ना शुरू में गिलानी अगर देखे तो मैं शौक नहीं होऊंगा क्योंकि ओपोनेंट के पास बहुत ज़्यादा राइट हैंडेड बैट्समैन है। तो ये कुछ पास्ट के रिकॉर्ड है, आप चाहो तो हल्का सा रिव्यू यहाँ पे कर सकते हो। कैप्टन चॉइसेस में घिवारिया मेरे हिसाब से सेफेस्ट पिक है बट बैट फ़र्स्ट करेगा तो गाइस एकदम डिफ़ॉल्ट बन जाते हैं मेरे हिसाब से। देसाई इस मैच में मेरे हिसाब से बेस्ट पंत है एस कैप अगर बॉल फ़र्स्ट होता है स्पेशली क्योंकि आपको ना कुछ तो अलग करना पड़ेगा, वरना आपका टीम क्यों जीतेगा, क्यों आप डिजर्व करोगे विन करना। तो लॉजिकली अगर अलग करोगे, थोड़ा सा अलग साथ दिया तो ऑब्वियस सा बात है, ऐसे मैचेस बहुत ज़्यादा वाइटल भी होते हैं। कैप्टन हो गया भिवारिया वीसी हो गया, देसाई, ये दो में हमारे पास है यादव गिलानी। यादव को आप रोटेट आराम से कर सकते हो बट यादव आपको बैटिंग से पंद्रह से बीस रन तो दे ही रहे है ऑलमोस्ट हर मैच में। पतिदार है हमारे पास, मित मंगो किया है, वी सोलंकी है, विजय हलाई है हमारे पास हमारे पास है गाइस पी अग्रवाल। तो क्या कर सकते हैं गाइस, हम लोग ने स्ट्रॉन्ग टीम से केवल तीन ही प्लेयर को लिया, तो जो मुझे सही नहीं लग रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, स्पेशली बॉल फर्स्ट हुआ। देखो रिस्क हो सकता है, high risk high reward. P Yadav की जगह राम भरवत में भी आपकी टीम में पंत हो, लास्ट मैच में चौंसठ पॉइंट, उससे पहला वाला मैच में भी विकेट था इनका, दो विकेट था इनफैक्ट। तो ये एक डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं, या फिर गाइस यहाँ पे आप आराम से वी हलाई के जगह अगर आ, किसी और को ले सकते हो ले सकते हो। मनव मेहता अगर बॉल फर्स्ट हुआ तो ट्राई करना, अदरवाइज हलाई खराब पिक नहीं होगा। इवन हमारे पास कौन है गाइस यहाँ पे बैटिंग सेक्शन में किनित पटेल है हमारे पास, डिफरेंशियल जान तो अहमदित के साथ भी जा सकते हो, बट किनित ने अच्छा खेला है, अब तक खराब खेला नहीं है, तो हम लोग ऐसा कुछ जा सकते हो और एक आधा चेंजेस आप आपके हिसाब से कर सकते हो। एक और बात है गाइस, अगर बैटिंग फर्स्ट हुआ तो मे बी गिलानी के जगह पी यादव। अब देखो पी यादव गिलानी के जगह मैं क्यों बताया ना, पी यादव आपको ना बैटिंग से दस दस रन तो करते हुए दिखेगा एटलीस्ट मुझे लग रहा है, और गिलानी ना आपको सिर्फ बॉलिंग से पॉइंट देने में ज़्यादा कैपेबल है इस सीरीज़ के लिए, बट हाँ कुछ ना कुछ पॉइंट मिल ही सकता है। और भी अपडेट होगा आफ्टर टॉस, टेलीग्राम पे आ जाएगा तो टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। मैंने शायद स्मित ठाकर को लेके रखा है, बैट फर्स्ट स्मित ठाकर ठीक ठाक है, बट हाँ अमित पसी के साथ मैं ऑब्वियसली जाऊँगा। ये रहा मेरा टीम, जहाँ पे मैं कुछ चेंजेस किया आपके सामने देखते हुए कि रिस्क है, बट रिस्क है तो गाइस मैच भी बनेगा। गिलानी और भरवाद और पी यादव से किसी एक को ही ट्राई करना। uh, मेरे हिसाब से तो guys Ram Bharwad specially ball first सबसे बड़ा डिफरेंशियल होगा, क्योंकि डेथ कराएगा, इवन बॉल सेकंड में भी यूज़ कर सकते हो। कुछ भी और अपडेट आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे आएगा तो टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। Thank you yes bye.